क्या आप mobile screen पर खुद का फोटो सेट करना चाहते हैं, यानी mobile screen पर खुद का फोटो लगाना चाहते हैं वॉलपेपर में, तो आप आसानी से मोबाइल के वॉलपेपर में खुद का फोटो सेट कर सकते हो। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मोबाइल वॉलपेपर में खुद का फोटो कैसे लगा सकते हो। सो इस वीडियो को पूरा देखिए।
सबसे पहले आप यहाँ देखिए, आपको यहाँ दिख रहा होगा मेरे हाथ में दो स्मार्टफोन है। आप यहाँ देखिए, दोनों कंपनी अलग-अलग हैं, यानी ये टेक्नो का है और राइट वाला वीवो आईक्यू का है। मैं इसलिए दो फ़ोन को लिया हुआ हूँ ताकि मैं जो तरीका बताऊँ वो आप में ना हो तो कैसे कर पाओगे। यानी इस फ़ोन से बताऊं और आपका फ़ोन कोई और कंपनी का है और मैचिंग ना करे ये ऑप्शंस इंटरफेस, तो कैसे आप सेट कर सकते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पर दो फ़ोन को लिया हुआ हूँ। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, दोनों फ़ोन में सेम तरीके से ओपन करता हूँ। मैं आपको बता दूँ, आपको अपने फ़ोन में खोजना है गूगल फोटोज़ ऐप, सभी फ़ोन में आपको मिल जाते हैं। गूगल फोटोज़ ऐप आप खोजेंगे, इस तरह से भी करके खोजते हैं तो आपको यहाँ मिल जाते हैं। आप इस ऐप को ओपन करेंगे, गूगल फोटोज़ ऐप को। जैसे आप ओपन करते हैं आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाते हैं। और इस फोन में भी मैं ओपन करता हूं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा दोनों फोन में फोटोज है। आप यहाँ देखिए, मैं आपके सामने इस वाले फोटो को सिलेक्शन करता हूँ। इसके बाद इस वाले में भी एक फोटो को सिलेक्शन करता हूँ। हमने यहाँ पर दोनों फ़ोन में दो फोटो को लिया हुआ हूँ। दोनों फ़ोन में एक साथ मैं सेट करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आए कि कैसे आप वॉलपेपर होम स्क्रीन पर लगा सकते हो या सेट कर सकते हो। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, राइट साइड दोनों में दिख रहा होगा थ्री डॉट है, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। थ्री डॉट पर आपको भी क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ इस तरह करना है। इस तरह करते हैं तो आपको यहाँ दिख रहा होगा यूज एज और यहाँ दिख रहा होगा इसमें भी थ्री डॉट है। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, आपको भी क्लिक करके देखना है। आपको यहाँ दिख रहा होगा यूज एज, आपको यहाँ क्लिक करना है। इसके बाद नीचे में दिख रहा होगा आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा फोटोज वॉलपेपर, आप यहाँ देखिए। और इसमें भी मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने पर आपको यहाँ दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पर शो कर रहा होगा फोटोज वॉलपेपर, इस फोन में भी सेम है। आपको यहाँ क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपके सामने फोटो आ जाते और आप यहाँ देखिए इसमें भी मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने पर यहाँ दिख रहा होगा इसमें अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है नीचे में और इसमें दिख रहा होगा ऊपर में सेट वॉलपेपर। यही अंतर हो सकता है आपके भी फ़ोन में सेट करना है या आपके फ़ोन में डन का भी ऑप्शन आ सकता है। उससे पहले आप अपने फ़ोटो को एडजस्टमेंट कर लेंगे। इस तरह से आप करके देखेंगे कि आपका फ़ोटो किस तरह सेट होगा। अच्छा, आप यहाँ देखिए और इसमें भी आप इस तरह कर सकते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ अप्लाई पर क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में अप्लाई का बटन मिले नीचे या ऊपर तो आप यहाँ अप्लाई बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ होम स्क्रीन पर क्लिक करना है। जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा होगा होम स्क्रीन का एक ऑप्शन है, आपको यहाँ होम स्क्रीन वॉलपेपर पर क्लिक करना है ताकि होम स्क्रीन पर दिखे। आपको यहाँ क्लिक करने के बाद वेट करना है। जैसे आप वेट करते हैं आपका ये फोटो वॉलपेपर में लग जाता है। आप यहाँ देखिए। इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सेट वॉलपेपर पर क्लिक करता हूँ। आपको यहाँ ऊपर दिखे सेट वॉलपेपर, तो आपको यहाँ क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपका ये फोटो वॉलपेपर में सेट हो जाता है। देखना है आप यहाँ क्लोज करने के बाद देखेंगे दोनों फोन में आपको यहाँ नजर आ रहा होगा वॉलपेपर में खुद का फोटो सेट हो चुका है। आप यहाँ देखिए। इस तरह आप आसानी से अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर वॉलपेपर में फोटो लगा सकती हो। आप यहाँ देखिए इस तरह सेट कर सकती हो। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, दीजिए इजाजत। Thank you so much.